नमस्कार साथियों, मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी के लिए मैं बड़ी खुशखबरी लेके आ चुका हूं। जिन विद्यार्थी का सिलेक्शन नहीं हुआ 2024 में bstc में, चिंता करने की आवश्यकता नहीं, आपका परिवार आपका सपोर्ट में आपके लिए लेके आ चुका है। यानी 21,000 सीटों पे आपकी, यानी शानदार आपकी सीटें खाली और साथ में आपका बिना परीक्षा से आपको मिलेगा कॉलेज। मेरे प्यारे साथियों, आपको बिना परीक्षा से कॉलेज कैसे मिलेगा, एडमिशन कैसे होगा, इसका फॉर्म कैसे बने, इनमें संपूर्ण जानकारी पर चर्चा करूंगा। मैं आप सभी से कहना चाहूंगा अपने उन साथियों तक शेयर कर लीजिए जिन बच्चों ने 2024 में एग्जाम दिया, counselling करवाई, पर उनको राजस्थान में कॉलेज नहीं मिला और उनका सपना है कि bstc करके मुझे लेवल फर्स्ट में टीचर बनना है। उनके विद्यार्थी तक शेयर करने का काम आप इस वीडियो को कर लीजिए। तो फटाफट से हम चलेंगे आगे की ओर। आगे हमारी किस प्रकार की जानकारी रहने वाली, यानी हरियाणा से bstc में एडमिशन आज ही लें, यानी मान्यता कॉलेज से आज ही अपना एडमिशन लें और मात्र 20,000 सीटें इस बार आई है, ध्यान रखना, उसके बारे में आपको संपूर्ण जानकारी भी बताने वाला हूं। अब बात करेंगे सर जी bstc 2024 में बिना परीक्षा से एडमिशन कैसे लें। ध्यान रखना मेरे प्यारे साथियों, bstc 2024 में बिना परीक्षा से सर जी एडमिशन bstc में एडमिशन कैसे लें, इसके ऊपर बात करने वाले हैं। बात करने वाले हैं सर जी कि हरियाणा से bstc करने का आज सुनहरा मौका है। आज ही अपना प्रवेश लेने के लिए आपको क्या करना होगा, यानी एडमिशन आपके शुरू हो गए। मेरे प्यारे साथियों, एडमिशन अपने 14 अक्टूबर से आपके एडमिशन ओपन हो चुके हैं, यानी आज से ही आपके एडमिशन शुरू हो गए। ध्यान रखना, आपके लिए बड़ी खुशखबरी की बात है कि आज ही आपका एडमिशन पक्का हो जाएगा। ध्यान रखना, इसकी लिस्ट कब जारी होगी, इसकी जो फर्स्ट लिस्ट जारी होगी वो कब होगी, उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखो, बात करते हैं कि आज ही अपना एडमिशन होगा। ध्यान रखना, ये एडमिशन चलेगा अपने 24 अक्टूबर तक चलेगा। कब तक चलेगा? 14 अक्टूबर से शुरू होकर ये मेरे भाई चलेगा अपने 24 अक्टूबर तक, यानी 10 दिन का आपको समय मिलेगा। मेरे प्यारे साथियों, 10 दिन का आपको इंतजार नहीं करना, क्योंकि 10 दिन के अंदर आपकी सीटें पूरी हो जाएगी, फिर आपकी सीटें नहीं बचेगी तो आपका एडमिशन नहीं लिया जाएगा, आपका एडमिशन रद्द हो जाएगा। तो मेरे मेरे प्यारे प्यारे साथियों, आपको चिंता नहीं करनी, आपको इंतजार नहीं करना, इंतजार की घड़ी आप सभी के लिए खत्म हो चुकी है। आज ही अपना एडमिशन लें। हरियाणा से bstc करने का सुनहरा मौका है, ये दोबारा नहीं मिलेगा। ध्यान रखना कि आज से ही आपके एडमिशन शुरू हो गए और ध्यान रखना कि सर जी इसकी लिस्ट कब जारी होगी। इसकी लिस्ट मेरे भाई 25 अक्टूबर को शाम को 3 बजे तो 3 बजे ही जारी होगी। ध्यान रखना, 25 अक्टूबर को आपकी लिस्ट जारी होगी। आज से 11 दिन बाद आपकी लिस्ट जारी होगी और आपको कौन सी कॉलेज मिली, आपको मान्यता कॉलेज मिलेगी, ध्यान रखना। अब सर जी बात करें इसके बारे में कितनी क्या फीस रहेगी उसके ऊपर बात करेंगे। मेरे भाई मेरी बात सुन लीजिए कि हरियाणा से bstc करने के लिए सबसे पहले बताएं कि कौन कौन से दस्तावेज चाहिए।
दसवीं बारहवीं की मार्कशीट और बारहवीं में पचास परसेंट ऊपर होने चाहिए और एस सी एस टी के लिए पैंतालीस परसेंट और ओबीसी जनरल के लिए आपके पचास परसेंट। उसके साथ आपके सिग्नेचर और जीमेल आईडी, आधार कार्ड और अपने पासपोर्ट साइज का फोटो, ये डॉक्यूमेंट आप मुझे व्हाट्सएप पे भेज दीजिए। अब बात करेंगे सर जी एडमिशन कैसे होगा। मेरे प्यारे साथियों, एडमिशन के लिए ये दस्तावेज मुझे व्हाट्सएप पे अभी भेज लीजिए। और इसकी फीस क्या रहेगी, यानी जो फीस रहेगी वो भी आपको किस्तों में जमा करानी है। ऐसा नहीं कि आपको एक साथ जमा कराना, नहीं मेरे प्यारे साथियों, आपको किस्तों में हर दो महीना तीन महीना छोड़ के आपको किस्त जमा करानी, आराम आसानी किस्तों से आप bstc कर सकते हो और 2024 में ही आपका एडमिशन होगा। ये आपकी 26 में क्लियर हो जाएगी, यानी दो साल की जो bstc है ये आपकी 26 में कंप्लीट हो जाएगी। नहीं तो आप 25 में एडमिशन लोगे तो वो आपकी 27 में कंप्लीट होगी। मेरे प्यारे साथियों, आपको पता ही होगा कि रीट की भर्ती आ चुकी है, तो ध्यान रखना इस रीट में आप नहीं बैठ पाओगे। पर यदि आप अभी इस मौके के साथ आप bstc कर लेते हो तो अभी जो सरकार है वो चुनाव के समय आपकी रीट एक और रीट भर्ती लाएगी, उस समय आप रीट में बिल्कुल बैठ पाओगे और अपना रीट में एक टीचर बनने का जो अपना सपना साकार कर पाओगे। उसके लिए आज ही अपना bstc में सिलेक्शन, bstc कॉलेज के लिए आज ही अपना एडमिशन, अपनी सीट बुक करने के लिए क्या करना होगा मेरे प्यारे साथियों, मेरे पास केवल 100 सीटें, ध्यान रखना मेरे पास केवल मैं 100 विद्यार्थी का ही एडमिशन लूंगा, जिनमें से 25 विद्यार्थी का मेरा एडमिशन क्लियर हो गया है, 25 विद्यार्थी का एडमिशन हो गया। अब मेरे पास केवल 75 बच्चे हैं जिनका ही मैं एडमिशन लूंगा। ध्यान रखना केवल मैं 100 बच्चे को ही एडमिशन लूंगा, मैं ज़्यादा बच्चों का यानी भीड़ लेना नहीं चाहूंगा। जिन बच्चों का एडमिशन लूंगा, जिन बच्चों के ऑनलाइन दस्तावेज लूंगा, उनका एडमिशन करवा लूंगा। आज ही अपनी सीट बुक करने के लिए आज ही ये दस्तावेज भेजें और मुझे व्हाट्सअप कॉल मैसेज पे इसी नंबर पे कॉल करें, मैसेज करें, बिल्कुल आपको जानकारी मिलेगी। मेरे प्यारे साथियों, यदि आपको एडमिशन लेना ही है कंप्लीट तो ही मैसेज करें, अन्यथा मैसेज ना करें, क्योंकि मेरे पास केवल 100 सीटें ही हैं। जो पहले एडमिशन कराएगा उसी का एडमिशन लिया जाएगा। और 25 अक्टूबर को शाम को 3 बजे आपको कॉलेज की लिस्ट मिलेगी, जो आप घर बैठे ऑनलाइन चेक कर सकते हो। और जैसे आपको कॉलेज मिलेगा फिर रिपोर्टिंग करवाने के लिए अपने दस्तावेज सत्यापन कराने के लिए ऑनलाइन आपको वहां पर कॉलेज में अपनी हाजिरी उपस्थित होनी होगी, क्योंकि वहां जाने के बाद आपके सारे डॉक्यूमेंट आपको वेरीफाई करना होगा। ये आपको 25 अक्टूबर को आपकी लिस्ट जारी होगी शाम को 3 बजे। और ये जानकारी आपको कैसा लगी प्यारा सा कमेंट करना। सर जी मुझे आज ही एडमिशन लेना है तो क्या करूं, इस नंबर पे भाई सारे सारे दस्तावेज भेज दें और मैसेज कर दें। बिल्कुल आपको इसकी फीस क्या रहेगी और कितनी किस्तों किस्तों में आपको इसका जमा करवानी पड़ेगी, बिल्कुल आसान किस्त में आप इसका एडमिशन ले सकते हो बिना देरी किए। आपका परिवार Udaipur Classes आपके साथ है, हर समय आपके साथ रहेगा, ध्यान रखना। उसके लिए आज ही अपना सीट बुक करने के लिए ये सारे के सारे दस्तावेज भेज लीजिए और क्या कर लीजिए। और इसकी संपूर्ण जानकारी आपको मिल गई इस वीडियो के माध्यम से, मुझे पता है, आशा है कि आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। और, और भी इसके बारे में कोई डाउट सेशन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिए। और ध्यान रखना एडमिशन के लिए मेरे पास केवल कितनी मैंने 100 बच्चों का ही एडमिशन ले रहा हूं, उनमें से मेरे 25 बच्चों का मैंने एडमिशन ले चुका हूं। अब मेरे पास केवल सीटें बची केवल 75, यानी 75 बच्चों का ही एडमिशन लूंगा। जो बच्चा पहले पेमेंट जो सॉरी जो बच्चा पहले अपने ऑनलाइन दस्तावेज भेजेगा और इसकी पेमेंट की फीस क्या रहेगी उसके बारे में व्हाट्सएप पर जानकारी मिल जाएगी, उन्हीं का एडमिशन ले जाएगा। तब तक के लिए सभी को राम राम, नमस्कार। और नहीं सर जी मुझे तो बाहर से, नहीं सर जी मुझे तो ये करना है, राजस्थान से करनी है, 2025 में करनी है, कोई बात नहीं। तो भाई 25 में करनी है तो Udaipur Classes ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पे मिलने वाला आपको शानदार कोर्स जिसमें गारंटी बेच मिलने वाला 2025 का मात्र चार सौ निन्यानवे पूरा कोर्स मिलेगा। ये भी लेना चाहो तो ले लीजिए। बाकी मेरी बात सुन लीजिए, यदि आपको आ, सरकार जाते जाते चुनाव के समय एक रीट और निकालेगी, जो एक रीट का एग्जाम तो अभी जनवरी 2025 में है, परंतु एक रीट का एग्जाम 26 में होगा, 27 में होगा, ध्यान रखना, चुनाव से पहले करवाएगा, तो उसमें आराम से आप बैठ पाओगे, लेवल फर्स्ट का टीचर बन पाओगे। उसके लिए बिना देरी किए आज ही अपना एडमिशन लें हरियाणा से bstc करने के लिए। संपूर्ण जानकारी इस नंबर पे आपको मिल जाएगी। तो मेरे प्यारे साथियों मैसेज जरूर करें, कॉल जरूर करें। तब तक के लिए सभी को राम राम, नमस्कार, खमागनी, जय हिंद, जय भारत।